साथ्ष्य काल तुसी देख रहे हो सुर्खाब टीवी मैं जास्ट कौरा जिदियां देश्विदेश दियां मुख खबरां लेके हाजिर हाँ जिते पंजाब दे वेच करोना वाइरस दा कहर लगातार जारी है उते ही एक राहत परी खबर वी सामने आई है शिरी हर मंदर साहिब दे साबका हजूरी रागी ते पादम शिरी मरहूम पाई निर्मल सिंग खालसा जी दी ती ने करोना वाइरस नो हरा के करोना दी जांग जेत लई है पाईखालसा दी ती दी करोना रिपोर्ट आज नेगेटिव आईसी जस्ते उना नू तांदरुस्त होंते सिवल हस्पाल जलंदर तों छुटी मिल गई है इस दे नाल ही दास दिये के कपूर्थला दे आईसोलेशन वार्ड वेच पिछले 16 दिना तों दाखल तबलीगी जमात नाल सबंद रखन वाले करोना पॉजिटिव मरीज आफजल शेख दी दूजी रिपोर्ट जड़ी एक करोना दी ओवी नेगिटिव आणूते उसनू छुटी दे दिती गई है मुहाली जिले तों वड़ी राहत वाली खबर आई है जिले वेच करोना दे 6 होर मरीज ठीक हो जुके ने उत्रा खांड वेच सिख किसाना दी 101 करीब फसल नूँ परशासन ने वड़ लिया है किसाना ने इस दा विरोध वी कीता सी पर उना दी कोई सुनवाई नहीं होई जिकर योग है के उत्रा खांड दी खटीमा तहसील दे पिंड उलाणी वेच स्थाने कफसर दो कमबाईना लेके सिख किसाना दे खेतां वी चायती उना दी 101 करीब नूँ फसल वड़ के लेके उना दे नाल पुलिस फोर्स वी मौजूद सी उदर इस बारे SDM निर्मला बिष्ट दा कहना है के इस जमीन दा कबजा परशासंद एकोल सी पर इस दे बावजूद वी किसाना ने उस जमीन उत्य अपनी फसल उगाई जदों के 81 अकदूबर नू किसाना नू नोटिस वी जारी कीते गई साना अधिकारी नी कहा है के 6600 कुएंटल कंक दी निलामी करके जड़ी रकम है और सिरकारी खजाने वीच जमा करवा दिती जावेगी ते जेकर किसान सुप्रीम कोड़ों जित गई थां ए रकम उना नू वापस भी दिती जा सकती है इस बारे ओल इंडिया सेख प्रती नेद बोड उत्राखंड दे बुलारे सुखवांत सिंग पुलर ने दस्या है के किसाना ने जथानक तहसील दार दे नाल गल करके ही उकत जमीन उते फसल बीजी सी पर बीटे दिना दे दरान परशासन ने पुलिस दी हाजरी दे वेच ज अमीन उपर कुछ किसान वर्ग वी दे तहत वी काश्त का रहे सान 1972 दे वेच सीलिंग शुरू होई पहला किसान कमिशनर दे कोलों केस जेत गए पर हाई कोट दे वेच किसाना कोलों कोई वकील खड़ा ना कीते जानते ओए केस हार गे उस तो बादोना ने सुप्रीम कोट द दर्वाजा खड़काया सिखरली अदालत ने स्टेटस को जारी राख देता ते तरीक अगे पादेती पर होन कुरूना दे चाल दे अदालती कारवाई ठाप पई होन करके किसान सुप्रीम कोट वी ना पहुंच सके ते परशासन ने तके नाल पकी फसल किसाना दी वाड 289, 279, 271 दे तहत केस भी दर्जकार लई गई ने ओधर यूके वेच सौमवार नो एक होर पार्ती मूल दे डॉक्टर दी कुरोना वरिस करके मौत हो गई है डॉक्टर दा नाम मंजीत सिंग रियात करके दस्या जन्दा है ते मंजीत सिंग बीते दोध हाक्यां तो डर्भी शेर वेच एमर्जनसी मेडिसन सर्विस वेच कम करही सान ओबर तानिया वेच इस ओदे ते कम करनवाले पहले सेख सान एमर्जनसी मेडिसन कंसल्टेंट मंजीत सिंग रॉयत दी रॉयल डर्भी हस्ताल वेच कोविड उन्नी करके मौत हो गई है ओना दा डर्भी शेर दे वेच डॉक्टर ते मरी सारे ही बहुत सतिकार कर दे सान रॉयत ने अपनी डॉक्टरी पड़ाई उनी सौ बनवे वेच लैस्टर यूनिवस्टी तो कीती सी ओर राष्टरी सेहत सेवा दी दुरकटना ते एमर्जनसी सेवा दे वेच सिलाकर बननवाला पहला सेख सी उस दे हस्टाल ट्रस्ट ने दस्या है कि वेच डर्बी शेहर वेच एमर्जनसी डॉक्टरी सेवा मा बननवेच एहम पूमिका निबार है सी युनिवस्टी हस्टाल डर्बी अते बर्टन दे कार्जकारी अधिकारी गैविन बोईल ने कहा है कि मैं मंजीत रियात नो शर्दानजली देना चाओंदा हां जिनना दा अज देहांत हो गया है वो एक अत्यांत परबावशाली व्यक्ती सी जिसनों हर कोई प्यार करदा सी वो हस्टाल वेच बहुत सारे लोका नू जानदा सी आसी सारे उसनों बहुत याद करांगे कोरोना वाइरस दे कैर दे चाल देयां दुनिया पर दे देशा मास से आर्थिकता इक वड़ी समस्या पढ़ गह है जिस दे करके ही कोरोना वाइरस दे चाल देयां मी देशां दे वेच लॉकडाउन खोले जा रहे ने पार्त वेच भी वी अप्रेल नों कई थामा ते कोज खोल मेल चुकी है इस बारे विशव सहत समस्था डबली एचो ने कहा है के ए आग नाल खेटन मांग है डबली एचो ने लॉकडाउन दे वेच टेल देन वाले मुलका नों चितामनी दिती है के अजिहा करंदे नाल हलात होर खतरनाक हो सकतेने डबली एचो दे मुखी ने कुरोना वाइरस बरे चितामनी दिन दे होई कहा है के इस तों भी बुरा वकत अजे बाकी है डबली अचर दे खेतरी डारेक्टर ताकेशी कसाई ने कहा के कटो कट जाद तक इसता कोई टीका नहीं बन जानदा जा कोई पुखता इलाज सामने नहीं आ जानदा ओधो तक लॉकडाउन साथे वास्ते न्यू नॉर्मल होना चाहिदा है हालांके कुछ लोका ने संकेत दिता है के लाग पवेखवेच अफरीकी देशा मेंच फैल जावेगी जिते के सहत सहूलता बहुत ही माडियाने जे नेवा वीच पत्रकारांदे नाल गालबात कर दे हैं टेडरोस ने करोणा वायरस दी लाग दी तुल्ना 1998 दे स्पैनिश फ्लू दे नाल कीती है उसने कहा है के ए बहुत खतरनाक स्थीती है ते ए हो रहा है 1918 दे फ्लू वांग जिस वेच एक करोड दे क्रीब लोकां दी मौत हो गई सी साठ्य ते प्रोशा करो क्योंके सब तो मड़ा समाहले ओण वाड़ा है उनना ने कहा है के इस बिपता नू रोकिया जाना चाहिदा है एक अजेहा वाइरस है जिसनू लोक अजे नहीं समझी साकते उनने वी कहा है के शुरू तो ही WHO इस बरे चेतावनी दिंद आया है उसने कह है कि असी पहले दिन तो ही चेतावनी दिन दे आ रहे हैं कि एक शैतान है ते सानू सारे अनू मिलके इस उते काम करना चाहिदा है इस ते वरुद लड़ना पाएगा कोविड उन्नी दे संभावित मरीजां हुते नजर रखन दे ली फूड एंड ड्रग्स अड्मिनिस्ट्रेशन कमिशनर पंजाब कान सिंग पन्नू ने सुबे दे स्मू जोनल लाइसेंसिंग अधिकारियानू कुछ खास ने देश जारी कीते ने जिस ते तहत अपने अधिका कार फ्लू खांग जन जुकान दे लाज ले दवाईयां दी सपलाई करन सबंदी सिवल सर्जन नो report पेजन दे वास्ते कहा है उनना केहा है की एackड़े फ्लू ने खांसी जुकान दे इलाज वास्ते किसे व्यक्ति नो दवाई दी विकरी जन सपलाई सबंदी जानकारी लो तियां सान के कोई वी व्यक्ति जेकर किसे मेडिकल स्टोर तों खांसी जुका माद दी दवाई लेन ओंदा है ता उस दा प्रॉपर रिकॉर्ड बना की रख्या जावे ता जो करोना दे मरीज़ा नू लबन देवेचो ना नू पहचानन देवेचो सौक हो सके पर हुण पंज प्लाजमा थेरपी नाल इस महा मारीनो हरॉन दी एक उमीद जरूर जागी है देश वेच प्लाजमा थेरपी दे नाल करोना वाईरस दा पहला इलाज सफल रहा है दिली दे प्राइवेट हस्पिताल वेच थेरपी दे नाल उननजा साला इक व्यक्ति दा इलाज कीता गया सी जो के सफल रहा है, मरीज दी इस थेरपी तो बाद हालत दे विच सुदार हो रहे है, चार देन विच मरीज दी हालत सुदार जान देनाल, डॉक्टर बहुत उत्शाहित हान्य, मेडिया रिपोर्टां देनु सार मैक्स हस्ताल विच सौमर नू मरीज नू वेंटी लेटर तो ह हटा देता गया सी, जिस्तों बाद मरीज दी हालत दे विच सुदार्द से आ जा रहा है, एक को प्रवार दे बहुत सारे लोकां दे, करोना पॉजिटिव होन तो बाद हास्ताल विच उना नू दाखल करवाया गया सी, जिना दे विच दो मरीज वेंटी लेटर उते सान, उ प्लाजमा थेरपी टेस्ट कीता गया सी, डॉक्टरां दे अनुसार एक व्यक्ति दे खून विचों, वाद तो वाद 800 मिली लीटर प्लाजमा लिया जा सकता है, करोना मरीज दे शरीर वेच एंटी बॉल्डी पॉन लेई, 200 मिली लीटर प्लाजमा चड़ाया जान दा है, मै दे नजर 3 माई तक देश पार वेच लॉक्डाउन जारी है, जद के सरकार ने आज तो कुछ को खेतरां दे वेच लॉक्डाउन दे खूल दिती है, ते नाल ही कुछ रियायता मी दितियां गई है, जिनना इलाकियां दे वेच कुछ रियायत दिती गई है, उनना दे वेच e-commerce shopping भी एक है इदास देए के सरकार्दे वलों जो नियम तै कीते गए ने उना दे अनुसार e-commerce कमपणियां वलों एस समय अपने प्लाटफॉर्म तो गैर ज़रूरी चीजां दी विक्री तेपाबंदी रहेगी होन तुसी ओना चीजां नू ही ऑनलाइन खरीद सकोगे जिना दी तो हनुस जरूरत है इस दा सिद्धा मतलब है के तुसी e-commerce कमपणियां जिमें के Amazon, Snapdeal, Flipkart तो गैर ज़रूरी चीजां तो बिना एहम चीजां जरूर मंगवा सकते हो तुसी कई खान पी इंदियां चीजां ऑनलाइन ओर्डर कर सकते हो जिमें के health drinks, cooking, baking, नाश्टे दा समान, dry fruits, मिठ्याईयां ते snacks, सहत मांद पोजन इस समय सब्तों एहम है चंगी सहत इस करके सरकारी निवा दे मताबक तुसी डॉक्टरी दे नाल सबंदत चीजां जिवें के mask, sanitizer, hand wash, blood pressure monitor, nebulizer, thermometer जहा समान भी मंगवा सकते हो इस तो इलावा निजी सफाइदियां चीजां जिवें के oral care, personal, skin, hair care, shave करन वालियां चीजां दा भी order कीता जा सकता है इस तो इलावा तुसी diaper, feeding नर्सिंग, सेह दा समान भी प्रापत कर सकते हो तुसी पालतू जानवर दिनाल सबंदत समान, सफाई वालियां चीजां जिवें के जानवर अंदा पोजन, detergent, dish cleaner, रसोई cleaner, scrub air fresher वी मंगवा सकते हो, कारदियां सब एहम चीजां जिवें के आटा दाला, जाठान पीन दियां वस्तानार सबंदत चीजां, तेल आदवी खरीद सकते हो, उत्तर कोरिया दे सुप्रीम लीडर किम जॉंग उन दी, पिछले दिनी देल दी सर्जरी होई जो के सफल नहीं ह अमरीके खूफिया एजंसियां दे मताबक किम जॉंग उन दे देल दी जो सर्जरी होई सी, वो सफल नहीं होई, उन दी हालत हजे वी काफी गंबीर है, ते उन दी मौत दी शंका वी जताई जा रही है किम जोंग उनने हाल ही देश विच नैशनल हॉलिडे दे प्रोग्राम विच हिस्सा नहीं लिया जिस्तों बादोना दे बिमार हों दे क्यास लगाए जा रहे ने पंदरा अप्रालू किम जोंग दे दादे देश दे निरमाता कहे जानवारे किम इल सुंग दी जैंती हुन दी है ते नौर्थ कोरिया इसनू नैशनल हॉलिडे दे नाम दे मनाँदा है सी एनन मुताबक किम जोंग दी सेहत बारे उतर कोरिया दे मीडिया विच अजे ताक कोजवी जहा परकाशत नहीं होया इस्दा कारनी है क्यों थूंदा मीडिया सरकार दी वर्जी तों बिना कोजवी बाहर नहीं ओन दिन दा मीडिया पूरी तरह नाल सरकार दे कबजे दिख्या गया सी जिस विच उसने एक मीटिंग दी परदानगी कीती ते क्रोना वाइरस बंदी सखत जांच दे आदेश देते इना ही नहीं ओ चौदा प्रेल नू मिजाइल टेस्टिंग दे प्रोग्राम दे विच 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 उन्हाने हिस्सा नहीं लिया ओथे विच वि मचा रहा कुरोना वाइरस जिस अब तो ज्यादा तबाही अमरीका दे विच मची होई है अमरीका विच होन तक 7,92,913 लोक इसनी लाग दी चपेट विच आई होईने जिना विचों 42,517 लोकां दी मौत हो चुकी है होन तक इते इलाज तों बाद 72,399 लोक ठीक भी होईने इसे विच कार अमरीका दे विच्ञानिया ने चितामनी दिती है कि और वाले कुझ महीनिया दे विचों दे हलात होर ज्यादा खराब होन वाले ने अब कोछ जल्दी ही आम हो जावेगा, लॉकडाउन देश देविच जल्दी खतम कार देता जावेगा, हर व्यक्ती दे हाथ विच इसता इलाज होवेगा, रेस्टोरेंट्स, फूटबॉल स्टेडियम साब आम देवांग खोल जानगे, जोके हलाताम दे अनुसार, ए सिर्फ एक कल्पना तोहीं लावा होर कोज नहीं है, ब्रिटेन दे इंपिरियल कॉलज, लंडन दे खोज करतामा दे अनुसार, दूजे विशव यूद विच मारे गए, 4.5 लाख अमरीक्यां दी तुलना विच स्तंबर ताक, अमरीका विच तकरीबन 2 लाख दे मौता हो साक दिया रे, दुनिया पारविच करोना संकर्मत लोकांदी गिंती, 24,95,560 तक पहुंच गई है, इस मारू महा मारी दे कारण होन तक, 1,7,3,380 लोकांदी मौत भी हो चुकी है, वेबसाइट वर्ल्डो मीटर दे अनुसार संयुक्त राग जवेच 7,92,930 ते स्पेन विच 2,00 तो वाद इटली वेच 1,80,000 दे क्रीब, फ्रांस वेच 1,55,383 मामले सामने आएने, ओथे ही, अमरीका दे वेच बताली 1,518, स्पेन वेच 2,212, इटली वेच 4,114, फ्रांस वेच 2,215, ते चीन वेच 4,622 मौता हुन तक हो चुकी है ने, अमरीका इटली ते स्पेन तो बाद फ्रांस चौथा देश बन गया है जिते के हुन तक वी हजार तो ज्यादा लोग अपनिया जाना क्रोना वारिस्ता करके गवा चुके ने, एक चोटी दे फ्रेंच सेहत दिकारी जेरोम सलोमो ने एवी कहा है के देश वीच हुनता को कोविड उनी दे वी हजार दोसो पैट मरीजान दी मौत हो चुकी है, हाला के जेरोम ने हस्प्ताला मेंच और वाले मरीजान दी गिंती ते सखत निगरानी सिवावा मेंच आई कमी ते खुशी जाहर कीती है। तेजी नाल वाद रहे है, इस ते नाल ही चीन दी सरकार ते वहान दे इंस्टीट आफ वाइरोलाजी ते सवाल खड़े होने भी तेज हो गई ने। कई लोग इस थियोरी दे विच ए असलियत दास रहे ने के वाइरस वहान दी लैब तो ही लीक होके दुनिया पर दे विच फैलिया है। अमरीका भी लैब नू लेके जांच दी गल के चुका है। उथे ही होन कोज तस्वीरां देदार उटे दावा कीता जा रहे हा है के वहान दे इंस्टीट आफ वाइरोलाजी दी फरेज दी एक सील टूटी सी जैसे वेच हजारां दी गिंती देवेच वाइरस मौजूद सान असल विच वहान दे इंस्टीट आफ वाइरोलाजी दी ए तस्वीरां पहली बार 2018 मेच चाइना डेली न्यूजपेपर ने ट्वीटर उते परकाशित किती हैं सन पर बाद विच इस ट्वीट नू डिलीट कार देता गया सी इस आफते ए फोटोज सोशल मीडिया उते मुड वाइरोल हो रही हैंने डेली मेल दे रिपोर्ट मताबक चाइना डेली खबार ने लैब दियां तस्वीरां दे ना लिख्या सी के एशिया दे सब तों वड़े वाइरस बैंक उते एक नजर मद चीन दे हुबेई स्थित वहान इंस्टीट आफ वाइरोलाजी ने पंदरा सो तो वदेरे वाइरस नू एथे सुरख्यत कारके रख्या है दास दे एके मीडिया वेच वहान दी लैब उते सवाल चुके जान तो बाद अमरीकी राष्ट्रपती डोनल्ट ट्राम्प ने वी कहा है के आसी एस उते जांच करांगे ट्राम्प ने शुकरवार नू एवी कहा वशिंग्टन पोस्ट ने एक रिपोर्ट विच कहा सी के अमरीकी डिप्लोमेटा ने 2018 मेंच एक रिपोर्ट एक जानकारी पेज़े से जिस वेच इसकलदा जिकर किता गया सी के वुहान दी लैब दे विच चमगिद्रणा विच पाई जानवाले वाइरस उते काम चाल रहा हालांके चीन सरकारते वुहान लैब आपने उते लाए जा रहे सारे दोशान उखारेज कर चुकी है